क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से। क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर। गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। नमस्कार दर्शकों, मैं पंडित चंदन सांडिल प्रतिदिन के तरह एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी के अपने एवं बेहद ही खास कार्यक्रम kundli darshan में। और आज kundli darshan के इस विशेष राशिफल विशेषांक कार्यक्रम में बात करेंगे 27 अगस्त 2018 के राशि फल के बारे में। जी हाँ, इस कार्यक्रम में जानेंगे कि कैसा गुजरेगा आपका आज का सोमवार का दिन, क्या है ग्रह नक्षत्र और सितारों की चाल, क्या होगा आज के दिन आपके राशि का हाल। लेकिन आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग से। आज विक्रम संवत 2075 भाद्रपद कृष्ण पक्ष प्रतिपदा तिथि सुकर्मा योग और शतभिषा नक्षत्र लगा हुआ है और आज सोमवार का दिन है। आज के दिन राहु काल सुबह के सात बजकर तीस मिनट से सुबह के नौ बजे तक रहने वाला है और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार राहु काल में किसी भी प्रकार के शुभ या नए मांगलिक कार्य को प्रारंभ नहीं करना चाहिए। इससे आपके कार्यों में निश्चित रूप से विघ्न बाधा एवं समस्याएं उत्पन्न होती है। आज बहुत ही शुभ योग के कारण कुछ राशि वालों के बन सकते हैं कई जरूरी काम, तो वहीं कुछ राशि वालों को रहना है सावधान। तो आइए जानते हैं क्या कहता है आपका आज का राशिफल। शुरुआत करें सबसे पहले मेष राशि से, फिर क्रमशः बारी-बारी से मेष राशि से लेकर मीन राशि वालों के राशिफल के बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी जरूरी सूचना उन दर्शकों के लिए जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर पाए हैं, वो वीडियो के नीचे देखें लाल कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ जो बटन दिख रहा है उसे क्लिक करें। क्लिक करते ही आपको जस्ट बगल में एक घंटी के आकार का बेल आइकॉन का जो बटन दिखेगा उसे भी क्लिक कर दें, जिससे आपको इस चैनल पर अपलोड होने वाली सभी वीडियो की जानकारी सबसे पहले प्राप्त हो जाए। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले मेष राशि से।
मेष राशि वाले, आज आपका दिन शानदार रहेगा। आज आपके काम से आपके सीनियर बहुत ही ज़्यादा प्रभावित होने वाले हैं। आज राजनीतिक व्यक्तियों से लाभ मिलने के भी कुछ अच्छे आसार दिख रहे हैं। आज के दिन आपके जीवन के बहुत सारे रुके हुए काम पूरा होने के संकेत दिख रहे हैं। इस राशि के छात्रों को किसी विषय पर अधिक जानकारी जुटाने का कुछ अच्छे मौके मिल सकते हैं। आज के दिन उपाय में ब्राह्मणों को भोजन कराएं, जिससे आपके बाकी सभी काम भी बहुत आसानी से पूरे होते चले जाएं। अब आइए बात करते हैं अगली राशि वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले, आज आपका दिन पहले से कुछ उत्तम रहने वाला है, लेकिन आपके कार्यों में कुछ फेरबदल होने की संभावना दिख रही है। आज आपसी विश्वास और सहजता के सहारे संबंधों में मजबूती आने के योग बन रहे हैं। आपके किए हुए कार्यों का, परिश्रम का फल आपको परिणाम स्वरूप बहुत जल्द मिलने वाला है। दोस्त आज आपको किसी फंक्शन के लिए इनवाइट भी कर सकते हैं। महिलाओं को कोई खुशखबरी का मौका मिल सकता है। आज परिवार के साथ आपका समय बहुत सुखद बीतने का योग भी दिख रहा है। जीवन साथी के साथ संबंध आपके मधुर रहेंगे। आज के दिन उपाय में भगवान श्री गणेश जी को लड्डू का भोग चढ़ाएं, इससे आपके सभी रुके हुए काम अवश्य ही पूर्ण होंगे। अब आइए बात करते हैं अगली राशि मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले, आज आपका दिन अच्छा रहेगा। आज कार्य क्षेत्र में कुछ सकारात्मक बदलाव देखने को मिल सकता है। इस राशि के साहित्य से जुड़े लोगों के लिए दिन अच्छा है। उम्मीद की नई किरण नजर आ सकती है। आज प्रेम संबंधों में सफलता मिलने के योग दिख रहे हैं। अपनी और अपनों की सेहत का विशेष ख्याल रखें। आज के दिन उपाय में भगवान भोलेनाथ को पूजन करें और शिवलिंग पर जल अर्पित करें। इससे आपके सभी काम बहुत ही आसानी से पूर्ण हो जाएंगे। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कर्क राशि। कर्क राशि वाले, आज आपका दिन मध्यम एवं ठीक-ठाक रहेगा। कोई व्यक्ति आपकी योजनाओं को बिगाड़ने की कोशिश कर सकता है, इसलिए सतर्क रहें, सावधान रहें। कोई महत्वपूर्ण फैसला लेने में थोड़ी बहुत कंफ्यूजन भी हो सकती है। अपनों की मदद से राहत मिलने के संकेत दिख रहे हैं। स्वास्थ्य के मामले में दिन आपका अच्छा रहेगा। आज के दिन मौसमी फल का सेवन आप जरूर करें और साथ ही साथ जरूरतमंद व्यक्तियों को भोजन कराएं, जिससे आपके कार्यों में आपको सफलता उनकी दुआओं के रूप में जरूर मिलेगी। अब आइए बात करते हैं अगली राशि सिंह राशि। सिंह राशि वाले आज का दिन आपके लिए मिला जुला परिणाम दे सकता है। शाम तक कोई बहुत बड़ी सफलता मिलने के योग भी दिख रहे हैं, जिससे आपका मन प्रसन्न होने के योग बन रहे हैं। आज कामकाज की अधिकता भी हो सकती है। वैवाहिक जीवन में गलतफहमी ना पालें, इससे आपके आपसी रिश्ते निश्चित रूप से दूरियों में बदल सकती है। इस राशि के व्यापारियों के लिए जीवन साथी की सलाह आज मददगार सिद्ध हो सकती है। आज के दिन उपाय में भगवान श्री गणेश जी को पूजन करें, जिससे आपके सभी कामों में सफलता आपको जरूर मिलेगी। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कन्या राशि। कन्या राशि वाले आज आपका दिन बहुत ही उत्तम रहने वाला है। आज आप कोई बहुत बड़ी सफलता भी अपने पिछले किए हुए कार्यों से हासिल कर पाएंगे। घर में कोई इवेंट या पार्टी का आयोजन भी कर सकते हैं। इस राशि के बिल्डर्स को नया काम मिलने से धन लाभ होने के योग दिख रहे हैं। कोर्ट में लंबित मामला आज आपके पक्ष में रहेगा। आज स्वास्थ्य पहले से बेहतर रहेगा। आज के दिन उपाय में भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करें, इससे आपके सभी दुखों का निपटारा अवश्य होगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि तुला राशि। तुला राशि वाले आज आपका दिन सामान्य रहने वाला है। जरूरी काम सावधानी पूर्वक करें। जल्दबाजी में किया गया काम पूरा होने में आपको कुछ समय अधिक लग सकता है। किसी महत्वपूर्ण कार्य को निकलवाने के लिए आज आप उस व्यक्ति से भी हाथ मिला सकते हैं जिसके पास जाने से भी आपका मन घबराता हो, कतराता हो। व्यापार में एक्सपर्ट की सलाह से ही निवेश करें। यदि आप शेयर बाजार या स्टॉक मार्केट में निवेश करते हैं तो निश्चित रूप से सोच समझकर ही निवेश करें, जिसका आर्थिक फायदा आपको जरूर हो। सामाजिक स्तर की बात करें तो आज आपका मान सम्मान पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होने के संकेत दिख रहे हैं। वैवाहिक जीवन में कुछ छोटी मोटी समस्याओं के बावजूद दिन उत्तम रहेगा। आज के दिन उपाय में हनुमान चालीसा का पाठ करें, इससे आपके मन को शांति अवश्य मिलेगी। अब आइए बात करते हैं अगली राशि वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले आज किस्मत आपके साथ रहेगी। आज के दिन आपके सभी सोचे हुए कार्य एक एक करके पूरे होने के संकेत दिख रहे हैं। ऑफिस में आपके कार्यों की प्रशंसा हो सकती है। इस राशि के कलाकारों की रचनात्मक क्षमता को काफी सराहना मिलने के भी योग बन रहे हैं। कारोबारियों को आगे बढ़ने के नए मौके मिल सकते हैं। आपकी कम्युनिकेशन स्किल आज सामने वाले को आकर्षित कर सकता है। आज के दिन उपाय में नहाने के पानी में गंगा जल डालकर नहाएं, इससे आपके सभी काम अवश्य बनेंगे। अब आइए बात करते हैं अगली राशि धनु राशि। धनु राशि वाले आज आपका दिन उत्तम रहेगा। जीवन साथी की तलाश पूरी होगी। कैरियर के लिए आज का दिन मील का पत्थर साबित हो सकता है। अधिकारियों से पूरा सहयोग प्राप्त होने के योग दिख रहे हैं। इस राशि के वकीलों के लिए भी आज का दिन बेहतरीन है। कोई जरूरी केस आपके पक्ष में रहेगा। आपकी मुलाकात किसी पुराने मित्र से हो सकती है जो किसी खास काम में आपकी मदद करेगा। आज के दिन उपाय में भगवान शिव को बेलपत्र चढ़ाएं, इससे आपकी सभी मनोकामना पूर्ण होगी। अब आइए बात करते हैं अगली राशि मकर राशि। मकर राशि वाले आज सोचे हुए काम अचानक से आपके पूरे होते होते रुक सकते हैं। घर के सभी सदस्यों की इच्छा को पूरी करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों से कुछ अनबन हो सकती है। काम से आपको धन लाभ होना आज थोड़ा बहुत मुश्किल दिख रहा है, इसलिए किसी भी कार्य को करते समय आप निश्चित रूप से सतर्क होकर ही कोई कार्य करें। किसी के साथ बेवजह के वाद विवाद में ना पड़ें, इससे आपका समय भी खराब होगा और निश्चित रूप से कुछ समस्या भी उत्पन्न हो सकती है। बेहतर होगा कि विवादों में पड़ने से बचें। उपाय में हनुमान जी को बूंदी के लड्डू का भोग लगाएं, इससे आपको सफलता की प्राप्ति अवश्य होगी। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले आज का दिन आपके लिए बेहतरीन रहेगा। खुद की मेहनत से आप परिवार की उपेक्षाओं पर खरे उतरने में कामयाब रहने वाले हैं। माता-पिता के सहयोग से कारोबार में वृद्धि होने के योग दिख रहे हैं। लोगों को अपनी ओर आकर्षित करने में आज आप सफल रहेंगे। अगर आप पार्टनरशिप के काम में करेंगे तो आपका प्रदर्शन काफी अच्छा रहेगा। आज के दिन उपाय में मंदिर में दीपक जलाएं, जिससे आपके घर में सुख शांति बनी रहे। अब आइए बात करते हैं अंतिम राशि मीन राशि। मीन राशि वाले आज आपका दिन पहले के अपेक्षा अच्छा रहेगा। इस राशि के प्रॉपर्टी डीलर को आज लाभ हो सकता है। इस राशि के विवाहित आज किसी धार्मिक स्थल पर दर्शन के लिए अपने जीवन साथी के साथ जा सकते हैं, जिससे उनके आपसी रिश्ते मजबूत बनेंगे।
कोई नया काम करने के बारे में आप कुछ प्लानिंग भी कर सकते हैं। परिवार और आसपास के लोगों में आज आपकी एक अच्छी इमेज बन सकती है। आज के दिन उपाय में गाय मक्को गुड़ खिलाएं, इससे आपके सभी काम बहुत ही सहजतापूर्ण संपूर्ण होंगे। तो दर्शकों, आपने देखा क्या कहता है आपका आज का राशिफल। इसी प्रकार से ज्योतिष एवं धर्म से जुड़े अनेक रहस्यपूर्ण महत्वपूर्ण बातों की जानकारी प्राप्त करने के लिए जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे देखें लाल कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपको एक नया बटन दिखेगा घंटे के आकार का, बेल आइकॉन का, उसे भी प्रेस कर दें, जिससे आपको इस चैनल पर अपलोड होने वाली सभी वीडियो की जानकारी नोटिफिकेशन के रूप में आपके मोबाइल तक पहुंच जाए। फिर मुलाकात होगी आप सभी दर्शकों से अगले कार्यक्रम में। तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी, राधे राधे।
क्या कहती है आपकी राशि, जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।